नमस्कार दोस्तों। दोस्तों, फूल हमारे घर गार्डन की खूबसूरती तो बढ़ाते ही हैं, साथ में इन्हें देखकर हमारा मन को भी बड़ा हमें सुकून मिलता है। तो आज की वीडियो में मैं पंद्रह प्लस फूल वाले पौधे शेयर करने वाले, जो अगर आप फरवरी के स्टार्टिंग में इनको लगाते हैं तो पूरी मई जून तक आपका जो गार्डन है वो फूलों से महकता रहेगा। दोस्तों, फूल हमें विभिन्न परिस्थितियों में जो हंसने और मुस्कुराने का संदेश देते हैं, फूल से हमारे जो आसपास का वातावरण है वो हमेशा सकारात्मकता बना रहता है। तो हम सभी चाहते हैं कि हमेशा हमारे गार्डन में वो फूल बने रहें। तो आज की वीडियो में मैं ऐसे ही पौधे शेयर करने वाली, जो अगर अभी अपने गार्डन में आप उनको ऐड करते हैं तो आपका जो गार्डन है वो पूरी गर्मी फूलों से महकता रहेगा। तो सबसे पहले मैं बात करती हूँ गुलाब की। सबसे पहला जो लिस्ट में मेरा गुलाब आता है, और गुलाब का पौधा इतना खूबसूरत होता है, जो फूल है वो इतनी अच्छी खुशबू देता है। ये मेरे गार्डन में देसी गुलाब है और ये आप देख सकते हैं इसमें भरमार है फूलों की। तो मैंने एक पौधे से पन, दस पंद्रह पौधे बना लिए हैं दोस्तों। ये बहुत ही अच्छी वैरायटी है और बहुत सारी वैरायटी में आता है। कटिंग से भी ये आसानी से ग्रो हो जाता है। अगर गुलाब की कटिंग आप अभी फरवरी के मंथ में लगाते हैं तो बहुत ही आसानी से कटिंग से भी ग्रो हो जाएगा। अगर आप नर्सरी से इनको लाने की सोच रहे हैं तो कई वैरायटी में आता है दोस्तों। अगर अभी आप इस पौधे को लगाते हैं तो पूरी गर्मी पूरी गर्मी क्या साल के तीन सौ पैंसठ दिन ये फ्लावरिंग करता रहता है। नेक्स्ट मैं पौधे की बात करूँ दोस्तों तो वो है गेंदा। गेंदा भी बहुत ही खूबसूरत फ्लावरिंग प्लांट है। तो आप इसको अगर लगाएँगे तो ये भी ऐसा नहीं कि पूरी गर्म मई जून तक ये फूल देगा। इसको आप लगाएँगे, ये गर्मी में अलग, सर्दियों में अलग, हर मौसम में अलग अलग फ्लावरिंग करता रहता है। तो किसी भी मौसम में आप उसको लगा सकते हैं, सीड के थ्रू या कटिंग से थ्रू ही आसानी से ग्रो हो जाता है। सीड के की सीड के लिए अगर इसको ग्रो करना चाहते हैं तो आप सूखे फूल को आप इसे तोड़कर इसी गमले में डाल दीजिए। कुछ ही दिन बाद आपको इस तरह के बेबी प्लांट्स आपको देखने को मिलते हैं। तो आपको सिर्फ एक बार नर्सरी में जाकर इस प्लांट को खरीद कर लाने की जरूरत पड़ेगी। अदरवाइज़ आप इनको कभी भी आप नर्सरी में जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि बहुत सारे प्लांट आप इनसे बना सकते हैं, कटिंग से ग्रो कर सकते हैं, सीड से भी ग्रो कर सकते हैं। नेक्स्ट मैं पौधे की बात करूँ वो है डेंथस। दोस्तों, डेंथस भी बहुत ही सुंदर पौधा है और बहुत ही बढ़िया पौधा होता है। इसमें ये बहुत ही हार्डी पौधा है। गर्मी ऐसा नहीं कि गर्मी सर्दी में ही फूल देता है, गर्मी में भी ये फ्लावरिंग करता रहता है। इसकी थोड़ी सी अगर केयर की जाए तो पूरी गर्मी भी ये फ्लावरिंग करता रहता है। ये एक परमानेंट पौधे की तरह है, बस थोड़ी सी चीज़ों का हमें ध्यान रखना होगा दोस्तों। छोटे से पॉट में भी आराम से फ्लावरिंग करता रहता है। आप देख सकते हैं मैंने छोटे-छोटे कोल्ड ड्रिंक की बोतलों में इनको लगाया हुआ है, छोटे-छोटे पॉट में लगाया हुआ है और ढेरों फ्लावरिंग ये कर रहा है दोस्तों। तो इसमें फ्लावरिंग ज़्यादा से ज़्यादा हो और अच्छे से फ्लावरिंग हो और पूरी गर्मी इसमें फ्लावरिंग होती रहे तो इसके लिए हमें कुछ बातों का ध्यान रखना होगा। तो सबसे पहले तो ये है कि आप इसकी, इसको कटिंग से भी ग्रो कर सकते हैं। कटिंग बहुत ही आसानी से इसकी लग जाती है और जो इस पर डेड फूल बन जाते हैं वो हटाना बहुत ज़रूरी है। डेड फूल हटाते रहेंगे तभी नए फूल आएंगे। इसमें नई जस जहाँ से हम डेड फूल निकालते हैं वहाँ से नई ब्रांच निकलती है और नई ब्रांच से ही फूल आते हैं। कटिंग से मैंने ये सारे प्लांट ये मैंने तैयार किए हुए हैं। तो कटिंग से आप ढेरों प्लांट बना सकते हैं। एक बार आप नर्सरी से लेके आइए, फिर आप कटिंग से इसके ढेरों प्लांट बना सकते हैं और कभी भी पौधा आपके गार्डन से नहीं जाएगा, हमेशा आपके गार्डन में बना रहेगा दोस्तों। तो इसके टाइम टू टाइम आप डेड जो फूल है वो जब वो डेड फूल बन जाते हैं तो आपको निकालते हैं ताकि आपका पौधा जो बूसी बने और उसके साथ ही साथ अच्छे से फ्लावरिंग भी करता रहे दोस्तों। तो बहुत ही बुसी बन जाता है और बहुत ही अच्छी फ्लावरिंग ये करता रहता है दोस्तों और बहुत ही बढ़िया पौधा है, बहुत सारे रंगों में आता है। कलर बहुत, अगर कलर मैं ऑप्शन की बात करूँ तो बहुत सारे कलर में आता है आपके जो गार्डन को। अगर आप अभी इसको नर्सरी से लेके आते हैं तो पंद्रह से बीस रुपये में आपको नर्सरी से आराम से मिल जाएगा। कटिंग से अगर आप इसको ग्रो करना चाहते हैं तो कटिंग से भी आसानी से ग्रो हो जाएगा दोस्तों। बहुत ही आसान है इसकी कटिंग से ग्रो करना। तो इस प्लांट को अगर आप लगाएँगे तो पूरी मई जून तक आपको रंग बिरंगे फूलों से आपका जो गार्डन है वो भरे रखेगा। नेक्स्ट मैं पौधे की बात करूँ दोस्तों, वो है पेंजी। पेंजी को जो ये फूल होते हैं ये बटरफ्लाई की तरह होते हैं, तो इसको बटरफ्लाई प्लांट भी कहते हैं। इसके जो फूल है इतने खूबसूरत, इतने प्यारे होते हैं। बहुत सारे कलर ऑप्शन में ये आते हैं। इसके भी डेड जो फूल हटाना बहुत ज़रूरी है। नए पौधे, नए फूल हमें तभी मिलेंगे तब हम अगर इनके डेड फूल निकालते रहेंगे, हमारे पौधे पर ज़्यादा फ्लावरिंग तभी होगी जब इसके फूल सूख जाते तो आप उनको निकालते रहें। दोस्तों इसकी जड़ें ना काफ़ी सॉफ्ट होती है, तो पानी का पे ध्यान रखना है और वाटरिंग से इस प्लांट को हमेशा बचाना है। और वाटरिंग नहीं क-, बिल्कुल भी नहीं करनी है। अगर और वाटरिंग हम कर देंगे तो इसकी जो जड़ें हैं वो गलनी शुरू हो जाती है। तो जब भी पानी दे तो हमेशा इसकी मिट्टी चेक करके दे। अगर मिट्टी में नमी है तो पानी को अवॉइड करें। अगर इसकी मिट्टी थोड़ी सूख गई है तभी आप इसके जो पॉट में है वो पानी दे। तो बहुत ही सुंदर, बहुत ही प्यारे इसमें फूल आते हैं। अगर आप नर्सरी से इसको प्लांट को खरीद कर लाने की सोच रहे हैं तो ये पौधा भी आपको ईजिली पंद्रह से बीस रुपये में बहुत ही आसानी से मिल जाएगा नर्सरी में। और आप इस टाइम पर लगाते तो आपके गार्डन को रंग बिरंगे फूलों से, जैसे बटरफ्लाई आपको उड़ती हुई नजर आती है, इस तरह से आपके जो प्लांट गार्डन में इस तरह के प्लांट फूल है वो देखने को मिलेंगे। बहुत ही प्यारा, बहुत ही खूबसूरत पौधा है। तो इस तरह से आप इस प्लांट को भी अभी फरवरी मंथ में ऐड कर कर मई जून तक इसमें फ्लावरिंग ले सकते हैं। नेक्स्ट मैं पौधे की बात करूँ दोस्तों, वो डॉग फ्लावर है। इसके फूल इतने प्यारे होते हैं, इतने सुंदर होते हैं। ये दो वैरायटी में होता है, एक देसी और हाइब्रिड। मेरे जो गार्डन में है वो हाइब्रिड वैरायटी है। देसी वैरायटी में क्या होता है कि एक स्टिक की तरह इसमें फ्लावरिंग होती है सिंगल, उसमें ये हाइब्रिड है तो इसमें आप देख सकते हैं बहुत ही सुंदर फ्लावरिंग प्ला-, ये फ्लावरिंग प्लांट है। और अगर आप इसी अभी इसको लगाते हैं तो आपको मई जून तक इसमें इतनी सुंदर फ्लावरिंग देखने को मिलेगी दोस्तों। आपका जो गार्डन है वो रंग बिरंगे फूलों से भर जाएगा। इसके भी डेड फूल हैं वो निकालना बहुत ज़रूरी है ताकि हमारे जो प्लांट पर वो नए नए फूल आते रहें और नए फूल तभी आएंगे जब हम डेड फूल निकाल देंगे। इसमें कलर इतने प्यारे होते हैं, कलर ऑप्शन की मैं बात करूँ तो बहुत ही सुंदर सुंदर इसमें प्यारे प्यारे फूल आते हैं। अभी मेरे कुछ पौधों पर फूल आने अभी बाकी है और कुछ पर फूल आ रहे हैं। तो मैंने अपने गार्डन में बहुत सारे प्लांट डॉग फ्लावर के प्लांट लगाए हुए हैं जिसमें फूल बहुत ही बढ़िया आ रहे हैं। कुछ प्लांट में फूल नहीं आ रहे, कुछ में आके जा चुके हैं, तो बहुत ही सुंदर लगते हैं। अगर अभी फरवरी मंथ में इनको आप लगाते हैं तो बहुत ही प्यारा, बहुत ही सुंदर इसमें फ्लावरिंग प्लांट, फ्लावरिंग प्लांट है दोस्तों। बहुत तो मैं तो यही कहूँगी कि अगर आप नर्सरी से इनके लाने की सोच रहे हैं, अभी अगर आप नर्सरी जा रहे हैं तो इस प्लांट को आप ज़रूर से ख़रीदें। ये आपको पंद्रह से बीस रुपये में आराम से मिल जाएगा और आराम से आप इसको अपने गार्डन में अभी ऐड कर सकते हैं ताकि पूरी गर्मी आप इनको फूलों से ले सकते हैं। नेक्स्ट मैं पौधे की बात करूँ तो, तो स्टॉक का पौधा।
स्टॉक फ्लावर है ये। दोस्तों, इसमें भी डबल उसमें आता है, सिंगल पेटल, डबल पेटल। मेरे गार्डन में दोनों ही है, सिंगल पेटल, डबल पेटल। इतना बुसी प्लांट है, इतने प्यारे फूल आते हैं, ये बंचेज में इसमें फूल आते हैं। और कलर की मैं बात करूँ तो आप देख सकते हैं मेरे गार्डन में हर तरह के कलर मैंने लगाए हुए हैं और कितने प्यारे लग रहे हैं। सबसे बड़ी खास बात यही है कि इसकी जो, ये इसके जो फूल है वो तीस से पैंतीस दिनों तक ऐसे ही बने रहते हैं दोस्तों। तो आप सोच सकते हैं अगर एक बार आप प्लांट को लेकर आ गए तो आपको तीस से पैंतीस दिन ऐसे ही फूल आपको अपने गार्डन में देखने को मिलेंगे। तो बहुत ही सुंदर है। इसकी हम पंचिंग नहीं कर सकते क्योंकि ये अपने आप में ही इतना बुसी पौधा, इतना प्यारा पौधा है। तो आप इसको सीड से भी ग्रो कर सकते हैं, लेकिन सीड से ग्रो करने का टाइम अभी इसका जा चुका है। तो अभी आप अगर नर्सरी जा रहे हैं तो इस प्लांट को आप ज़रूर से ज़रूर खरीद के लाएँ। बहुत ही प्यारा, बहुत ही बढ़िया पौधा है दोस्तों। आपके गार्डन को रंग बिरंगे फूलों से भर देगा। और इसको आप जैसे पानी ओवर वाटरिंग से आपको बचाना है, जितने भी वाटर जो है विंटर फ्लावरिंग प्लांट है उसको हमेशा ज़्यादा वाटरिंग उनमें नहीं करनी है। हमेशा उनमें जब भी पानी दे तो मिट्टी चेक करके दें। उसको सुबह की एक दो घंटे की धूप की ज़रूरत होती है, ज़्यादा धूप की ज़रूरत इसको नहीं होती है दोस्तों। तो अगर सुबह की एक दो घंटे की धूप इसको लग जाती है तो भी इसमें ये जो प्लांट है ये सर्वाइव करता रहता है और बहुत ही बढ़िया सुंदर फ्लावरिंग कर होती रहती है इसमें। तो मैंने तो इस तरह के टूटे हुए मटके में और कोल्ड ड्रिंक की बोतलों में या किचन के वेस्ट डब्बों में इन प्लांटों को लगाया हुआ है और इनमें ही बहुत ही बढ़िया ये चल रहे हैं, काफ़ी ज़्यादा फ्लावरिंग इनमें हो रही है। तो अलग से आपको गमला खरीदने की ज़रूरत नहीं है, अगर आपके घर में इस तरह के डब्बे पड़े हुए हैं तो उनमें भी आप उनको ग्रो कर सकते हैं। नेक्स्ट मैं पौधे की बात करूँ दोस्तों, वो साल्विया। साल्विया भी साल भर फूल देने वाला पौधा है। ये है ना तीन से चार रंग में आता है, लेकिन मैंने अपने गार्डन में सिर्फ लाल रंग ही लगाया हुआ क्योंकि लाल रंग मेरा काफ़ी फेवरेट है। और इसके जो है ना, इसको भी एक दो घंटे की सुबह की धूप की ज़रूरत होती है, ज़्यादा धूप को इसको भी ज़रूरत नहीं होती दोस्तों। बहुत ही बहुत ही बढ़िया ये प्लांट है, छोटे से पॉट में आसानी से चल जाता है क्योंकि ये ज़्यादा बूसी नहीं होता, ये लंबा लंबा ऐसे लंबे की तरफ इसके जो फूल है वो स्टिक की तरह बढ़ते हैं, कटिंग से आसानी से चल जाता है। इसकी जो पत्तियाँ होती हैं नीचे होते हैं, फूल है वो ऊपर की तरफ होते हैं। तो कटिंग से अगर आप इसको ग्रो करना चाहते हैं अभी फरवरी मंथ में, तो कटिंग भी आसानी से चल जाएगी। मैंने जो ये कटिंग है तीन से चार दिन पहले लगाई थी और ये आसानी से ग्रो भी हो गई। तो आप सोच सकते हैं इसकी कटिंग लगाना कितना आसान है। तो कटिंग से भी आसानी से लग जाता है। अगर आपको कहीं से कटिंग मिलती है तो कटिंग से भी आप इसको ग्रो कर सकते हैं। अगर आप नर्सरी से लाने की इसको सोच रहे हैं तो नर्सरी से में भी इसको बीस से पच्चीस रुपये में इसके प्लांट वो आराम से मिल जाएंगे दोस्तों। अगर अभी इस प्लांट को आप अपने गार्डन में ऐड करना चाहते हैं तो पूरी गर्मी आपके गार्डन में फ्लावरिंग करता रहेगा और इसको बीजों से भी ग्रो कर सकते हैं, लेकिन बीजों से ग्रो करने का टाइम अभी चला गया है, तो इसको कटिंग से या फिर नर्सरी से लाकर अपने गार्डन में इसको शामिल कर सकते हैं। नेक्स्ट मैं पौधे की बात करूँ दोस्तों, वो है गजेनिया। गजेनिया परमानेंट पौधे की तरह सालों साल आपके प्लांट ये गार्डन में फूल देता रहता है। कई दिनों तक इसका जो फूल है वो खिला रहता है, कई रंगों में आता है। और सबसे बड़ी बात है कि अगर धूप की मैं बात करूँ तो ये धूप का पौधा है दोस्तों। अगर इसको धूप मिलती रहेगी तो ही इसका जो पौधा, जो ये फूल है ये सर्वाइव करेगा। अगर इसमें धूप नहीं मिलेगी, क्योंकि मेरे अभी यहाँ पे है ना कम से कम एक से डेढ़ महीना हो गया धूप आए हुए, अच्छे से धूप पूरी जनवरी गई है, धूप नहीं निकली है और अभी दो तीन दिन से तो बारिश का मौसम बना हुआ है। तो मेरे, मैंने अपने गार्डन में बहुत सारे प्लांट लगाए हुए हैं गेजेनिया के, लेकिन फ्लावरिंग अभी नहीं हो रही है उनमें, बर्ड सभी में बनी हुई है। जब धूप निकलेगी तो सारे जो फूल है इसके जैसे ही धूप निकलती है तो इसके फूल खिलते हैं, धूप जैसे ही बंद हो जाती है, शाम को इसके फूल बंद हो जाते हैं। तो धूप बहुत लगना ज़रूरी है दोस्तों, पूरे दिन की धूप इसको चाहिए होती है। तो ये ऐसा पौधा है अगर इसको धूप लगातार मिलती रहेगी तो लगातार इसमें फ्लावरिंग होती रहेगी। और पानी की अगर मैं बात करूँ तो और वाटरिंग से इसको भी बचाना है, कम पानी जैसे मिट्टी चेक करके इसको पानी देना है। नेक्स्ट मैं पौधे की बात करूँ दोस्तों तो वह पिटूनिया। पिटूनिया बहुत ही खूबसूरत प्लांट है, ये विंटर फ्लावरिंग का मोस्ट पॉपुलर प्लांट है। इसमें बहुत ही सुंदर फ्लावरिंग आती है, बहुत सारे रंगों में होती है। तो आप अगर आप इसको लगाते हैं, हैंगिंग बास्केट का बहुत ही बढ़िया पौधा है, तो हैंगिंग बास्केट में भी आप इसको लगा सकते हैं। पिंचिंग करते रहेंगे तो ये पौधा इतना बूसी बन जाएगा। मैंने इन बेकार टायर में तीन प्लांट लगाए थे और आप देख सकते हैं पिंचिंग करके मैंने कितना बुसी बना लिया इस प्लांट को। तो इस तरह से आप इसको अपने गार्डन में ऐड करेंगे तो पूरे मई जून तक आप में फ्लावरिंग होती रहेंगी। आपको जो गार्डन को रंग बिरंगे फूलों से भरे रखा रहेगा ये आपका पौधा। तो इस तरह के प्लांट आप लगाइए दोस्तों, आपका आने वाली पूरी गर्मी आपको जो है ना वो रंग बिरंगे फूल आपके गार्डन में बने रहेंगे। तो इस तरह से आप इन फूलों को ऐड कर सकते हैं। आप इसको नर्सरी से अगर लाने की सोच रहे पौधे को तो पंद्रह से बीस रुपए में आपको ये प्लांट आराम से मिल जाएँगे। कटिंग से भी आसानी से ग्रो हो जाते हैं दोस्तों। ये ऐसे पौधे मैंने आपसे शेयर किए हैं जो इस टाइम पर बीज से तो अभी थोड़ा लेट हो गया, लेकिन कटिंग से आप इनको आसानी से लगा सकते हैं। नर्सरी से लाने की सोच रहे हैं तो नर्सरी में बीस से पच्चीस रुपये में इतने सुंदर फूल वाले पौधे आपको आराम से मिल जाएंगे। और आपको आने वाली पूरी मई जून तक आपके गार्डन अगर आपको फूलों से भरना चाहते हैं तो ये प्लांट बेस्ट है। ये प्लांट आपको इस टाइम पर आप ला सकते हैं और अपने पूरे गार्डन को रंग बिरंगे फूलों से भर सकते हैं, महका सकते हैं। तो दोस्तों ये ऐसे पौधे थे जो इस टाइम फरवरी मंथ के शुरू में ही आप इनको ले आइए और मई जून तक आपको इसमें फ्लावरिंग आती रहेगी। तो अपने गार्डन को इस तरह से रंग बिरंगे फूलों से आप भर सकते हैं दोस्तों। और आप इसके किसी भी बेकार डब्बों या बोतलों में आप इनको लगा सकते हैं। तो आप देख सकते हैं मेरे गार्डन में इस तरह से लगे हुए हैं। कैसा लगा मेरा वीडियो, पसंद आए तो लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।